ऑलराइट गाइस, सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे React JS के अंदर की Props क्या होते हैं, Props को किस तरीके से समझा जाए, Props के अंदर वो कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं जिसको हम लोग कोड करके काफ़ी कुछ अचीव कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को डाउट आते हैं कि यार Props को किस तरीके से समझा जाए। इस वीडियो के एंड ऑफ एंड आपको ये पता चल जाएगा कि Props क्या होते हैं और Props को किस तरीके से समझा जा सकता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने अभी तक इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट वाला वीडियो चेकआउट नहीं किया, जस्ट इससे प्रीवियस वाला वीडियो ही है वो जरूर जाके चेकआउट करना है, क्योंकि ये वीडियो उसी पे बेस्ड है। और मैं इस सीरीज़ को इस तरीके से बना रहा हूँ ताकि आपको कोई भी टॉपिक, टॉपिक इसके अंदर कोई भी स्किप नहीं मिलेगा। एक्चुअली में आपको सारे वीडियोज़ को चेकआउट करना है और उस पर प्रैक्टिकली करना, प्रैक्टिकल करना है, कोड खुद से करना है। आप खुद जब कोड लिखना स्टार्ट नहीं करोगे तब आपके सामने प्रॉब्लम आएंगी, थोड़ी सी बात नहीं होती है, आपको खुद भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी यहाँ पे। तो गाइज बातें बहुत हो चुकी हैं, स्टार्ट करते हैं Props. ओके, तो Props को स्टार्ट करते हैं। अगर मैं इस एप्लीकेशन को रन करूँ तो मेरे पास यहाँ पे एक इंडेक्स डॉट जे एस है, ये मेरा कुछ फोल्डर स्ट्रक्चर है, बस वही फोल्डर स्ट्रक्चर है जो पिछले वाले वीडियो के अंदर था। उस वीडियो के अंदर हमने देखा था कि इंपॉर्टेंट है एक्सपोर्ट, लेकिन हम लोग थोड़ा कंटिन्यू करते हैं। मैंने कुछ फाइल, फाइल्स यहाँ पे डिलीट कर रखी है, बस बात यही है, ठीक है, और बाकी सेम है, कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं। मैं इस रिएक्ट डोम के अंदर रेंडर करवा रहा हूँ, मतलब कि रेंडर एक फंक्शन होता है जिसके अंदर मुझे एच वन को मैं दिखा रहा हूँ और इस रूट को, रूट के अंदर मैं दिखा रहा हूँ। रूट क्या है? Root basically index dot H T M L के अंदर आप लोग चलोगे तो ये देखो div I D equals to root है, और ये जो div I D equals to root है ये डी पॉपुलेट होगा जब हमारा यहाँ पे javascript जाएगा। तो कुल मिला के बात ये है कि मुझे यहाँ पे हेलो वर्ल्ड दिखाई देगा, मैं आपको दिखाता हूँ। सो ये देखो मुझे यहाँ पे हेलो वर्ल्ड दिखाई दे रहा है इस ब्राउज़र के अंदर। ओके, और आप लोगों को नहीं पता है कि यार आपकी जो रिएक्ट की एप्लीकेशन होती है उसको किस तरीके से रन करना होता है। तो आप लोग का जो मेन फोल्डर है, मेन डायरेक्टरी है, वैसे तो मैंने बता रखा है सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी आपको डाउट है तो जो मेन डायरेक्टरी है माई ऐप, उसके अंदर जाके आप लोग जैसे एन पी एम स्टार्ट करोगे, N P M space start आप लोग जैसे इंटर मारोगे तो आपकी जो रिएक्ट की एप्लीकेशन है हार्डली तीस सेकंड्स के अंदर लोड होना स्टार्ट कर देगी। आपको इस तरीके से लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड पोर्ट पे ये प्रोवाइड की जाएगी। ओके, तो इस पर अभी ये रन हो रही है, ठीक है। आप लोगों को कोई गोल आएगा यहाँ पे इस पर क्लिक नहीं करना, आपको कुछ कमांड यहाँ पे प्रोवाइड करनी पड़ेगी और वो कमांड मैं आपको बताता हूँ। देखो मैंने भी यहाँ पे एन पी एम स्टार्ट कर रखा है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊँ तो शायद वो यार I don't know वो मेरे सामने नहीं आ रहा, बट आपको एन पी एम स्टार्ट कर देना, आपके सामने ये एप्लीकेशन रन होना स्टार्ट हो जाएगी। ओके, तो देखो यार Props क्या है? Props प्रॉपर्टी है। Props stand for property. Basically property का ही शॉर्ट है Props, उसी को हम लोग बोलते हैं Props। और Props कुछ नहीं है, वो एक ऐसे वेरिएबल जिसको हम लोग बताएंगे कि एक्चुअल में क्या होने हैं। एक्चुअली में हम लोग यहाँ पे पास करेंगे, डायनेमिकली हम लोग ऐड कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं जब मैं आपको बताऊंगा तब आपको चीज़ें थोड़ी और अच्छे से समझ में आएंगी। देखना, अभी मैं एक काम करता हूँ, मैं एक ऐप डॉट जेएस के अंदर एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक const app simply equals to मैं एक फंक्शन बनाता हूँ इस तरीके से, ओके। और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे रिटर्न करवाता हूँ इससे कि रिटर्न किया जाए सिंपल एक डिव आईडी। सिंपली मैं इस तरीके से सिंथेटिक शुगर फॉर्मेट यूज़ कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे ले सकता हूँ कि एक क्लास नेम होगा, क्लास नेम क्या होगा बेसिकली, अगर मैं यहाँ पे कार्ड लिखूँ तो मेरे पास यहाँ पे क्लास नेम कार्ड आ जाएगा। मुझे कार्ड लिखना था तो कार्ड मैं एक बनाऊंगा, ठीक है। और इस कार्ड के अंदर मैं क्या करूँगा, इस कार्ड के अंदर मैं सबसे पहले एक कार्ड का टाइटल बनाऊंगा। मैं यार बॉक्स भी ले सकता था, मैं कुछ भी ले सकता था। मैं यहाँ पे कार्ड का टाइटल बनाऊंगा इस तरीके से। कार्ड के टाइटल के अंदर मैं क्या लिखूंगा, मैं कार्ड का टाइटल से पहले मैं कार्ड हेडर बना लूँगा इस तरीके से, आ, इस तरीके से, ओके। और इसके अंदर मैं क्या डाल दूंगा, ये जो मेरा कार्ड टाइटल है इसके अंदर मैं ये चीज़ पास कर दूंगा, ओके, दैट्स इट. और मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली कुछ भी, जैसे यार आ, ये basically code with AJ card है, सिंपली इस तरीके से मैं टाइटल पास कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने ये चीज़ डाल दी, दैट्स इट. तो मैंने क्लास नेम डाल दिया, मैंने यहाँ पे ये चीज़ें पास कर दी हैं। अब अगर मैं यहाँ पे आके मैं एक काम करूँ और वो काम होगा, मैं यहाँ पे कार्ड का बॉडी बनाना चाहता हूँ तो मैं कार्ड का बॉडी बनाऊँगा यार, बॉडी बनाऊँगा इस तरीके से, ठीक है। इसके अंदर लिखूंगा मैं this is the some content, इस तरीके से। यहाँ पे कुछ भी कंटेंट लिखा हुआ है, डेमो के लिए मैं बना रहा हूँ, ठीक है। ऑलराइट, सो मैंने यहाँ पे कार्ड बॉडी बना दिया। मैं सिंपल एक काम करूँगा, मैं इसी के साथ साथ एक कार्ड फुटर भी बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक कार्ड फुटर भी बनाऊंगा, लेकिन देखो प्रॉब्लम मैंने क्या कर दी, प्रॉब्लम मैंने ये कर दी कि मैंने इस कार्ड को यहाँ पे मैंने क्लोज़ किया और यहाँ पे मैंने इसको क्लोज़ किया। ये जो कार्ड बॉडी है इसको मुझे नीचे लेके आना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अभी मैं बनाऊँगा कार्ड और एक फुटर बना दो इस तरीके से। मैं लिखूँगा कार्ड फुटर बना दिया जाए, जिसके अंदर एक बटन होगा जिसमें मैं बूटस्ट्रैप तो ऐड कर ही रहा हूँ, तो जो क्लास नेम होगा वो B T N B T N and type और नो टाइप, यहाँ पे बी टी एन मैं प्राइमरी कर दूंगा और मैं यहाँ पे डाल दूंगा क्लिक मी करो इस पर। तो देखो मैंने कुछ इस तरीके से कोड लिखा है, ओके। तो अगर मैं इसको कंपाइल करूँ तो मुझे यहाँ पे अभी हेलो वर्ल्ड ही दिखाई देगा, और इसका रीज़न है बेसिकली इस इंडेक्स डॉट जेएस को, इस ऐप डॉट जेएस को इंपोर्ट तो करना, बट इसको यहाँ पे यूज़ नहीं करना। तो मुझे एक्सपोर्ट तो करना पड़ेगा पहले, ताकि मैं इस कंप्लीट कोड को यूज़ कर पाऊँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा एक्सपोर्ट कर दो डिफ़ॉल्ट किसको, आपका फंक्शन का नाम, तो फंक्शन का नाम मेरा सिंपली ऐप है, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा सिंपल ऐप, ओके, इस तरीके से, और मैं सेव करूँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा और इसको मैं हटाऊँगा यहाँ से इस तरीके से, इस तरीके से मैं इसको हटाऊँगा। ओके यार यहाँ पे क्या आ रहा है, मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखूँगा कि ऐप को आप लोग इंपोर्ट कर दो सिंपली इस तरीके से, ठीक है। और ये जो एक अलग आ रहा है इसको मुझे इस तरीके से हटाना पड़ेगा। अभी मैंने ऐप और सेल्फ क्लोजिंग टैग क्यों डाला है, क्योंकि जब भी हम लोग रिएक्ट जेएस के अंदर काम करते हैं तो ये हमको प्रोवाइड करना ही पड़ता है इस तरीके से। सेव करता हूँ मैं, ओके, यहाँ पे मैं चलता हूँ। अब जैसे मैं इस पेज को रिफ्रेश करूँगा और गाइस, तो आप लोग जैसे तो code with AJ this is some content और क्लिक मी का एक मेरे पास बटन दिखाई दे रहा है। बट यार मैं आ, मैंने सी एस एस कुछ लिख रखी है, सी एस एस का कुछ पार्ट मैंने यहाँ पे लिख रखा है, तो मैं क्या करूँगा इस ऐप डॉट जेएस के अंदर आके मैं इसको इंक्लूड भी कर लूँगा। मैं लिख दूंगा यार इंपोर्ट किया जाए सिंपल जो मेरी index dot C S S है उसको इस तरीके से, ठीक है। और जैसे मैं इस कोड को सेव करूँगा और मैं अभी यहाँ पे जाऊँगा तो ये देखो इसका कलर पीछे का अलग हो चुका है और ये कार्ड सिंपली इस तरीके से मेरे पास दिखाई दे रहा है। अब कल के दिन मेरे पास यहाँ पे बड़ा पैराग्राफ भी हो सकता है, तो मैं इस तरीके से बड़ा पैराग्राफ भी यहाँ पे लिख सकता हूँ और मुझे व्यू पे क्लिक करके इस तरीके से वर्ड रैप पे तो क्लिक करना पड़ेगा। सेव करूँगा मैं इसको इस तरीके से, ओके। सो देखो मेरे पास यहाँ पे बड़ा पैराग्राफ भी हो सकता है, ठीक है। अब यार मान लो इस तरीके से मेरे पास काफ़ी कार्ड्स, मुझे मान लो कि इस तरीके से मुझे दो तीन कार्ड्स बनाने हो, और तो मुझे दो तीन कार्ड्स बनाने हो तो हम लोग H T M L, C S S, JavaScript के अंदर कुछ कोड करते थे, तो हम लोग सबसे पहले क्या करते थे, इसको इस तरीके से लिखते थे, मतलब मल्टीपल हम लोग कॉपी कर लेते थे। तो ये देखो दो कार्ड्स मेरे पास यहाँ पे आ चुके हैं। लेकिन अगर हम लोग को यहाँ पे कॉपी ही करना है तो हम लोग रिएक्ट जेएस सीख क्यों रहे हैं, ताकि हमारा कोड शॉर्ट हो, इसलिए हम लोग यहाँ पे सीख रहे हैं। तो ये तो बेसिकली एक हार्ड कोड हो गया, तो इसलिए तो हम लोग इसका यूज़ करेंगे नहीं सिंपली। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल सबसे पहले कंपोनेंट्स बना दूंगा इसका, ठीक है। मैं इसको बार बार कॉपी नहीं करूँगा क्योंकि कॉपी करने का फिर फ़ायदा नहीं है ना, फिर रिएक्ट जेएस के अंदर काम करने का कोई मतलब नहीं बनता। तो मैं यहाँ पे कंपोनेंट्स के अंदर जाऊँगा इस तरीके से और मैं यहाँ पे एक card C A R D dot J S X नाम से मैं एक फाइल बनाऊंगा और मुझे सी यहाँ पे कैपिटल लिखना पड़ेगा। जो भी मेरा फाइल होगा उसका जो वर्ड होगा, उसका जो नाम होगा, उसका जो फर्स्ट लेटर होगा मस्ट बी कैपिटल, और ये आपको चीज़ नोट डाउन कर लेनी है। इंटर मारूंगा मैं, ओके दैट्स इट. मैं यहाँ पे लिखूंगा यार एक फंक्शन बनाओ और कार्ड नामक वो फंक्शन होगा। बेसिकली मैं कंपोनेंट्स बना रहा हूँ, कंपोनेंट्स बेस्ड फंक्शन यहाँ पे मैं डिफाइन कर रहा हूँ, okay, function based components, okay. तो यहाँ पे मैं डालूंगा रिटर्न के अंदर इस तरीके से, और इसको मैं यहाँ पे कंप्लीट कट करके इसको, ये जो मेरा ऐप के अंदर जो भी डेटा है इसको मैं यहाँ पे कंप्लीट कंट्रोल एक्स करके या फिर सी करके कुछ भी कॉपी करना है तो इस तरीके से मैं यहाँ पे डाल दूंगा और इसके अंदर मैं ये चीज़ पास कर दूंगा।
इस तरीके से, ठीक है। अब ये कार्ड के अंदर ये सारा मेरा डेटा आ चुका है, ठीक है, और मैं सेव करूँगा अभी। अब मैं क्या करूँगा, इस कार्ड को तो मुझे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा ताकि मैं इसको यूज़ कर पाऊँ। तो मैं लिखूँगा यहाँ पे कि कार्ड भैया आप लोगों को मैं, आपको मैं यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं इसको एक्सपोर्ट कर दे रहा हूँ इस कार्ड को, ठीक है। अब मुझे इस कार्ड को यहाँ पे as a J S X elements use करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर डालूंगा इस तरीके से कि कार्ड कहाँ पे है और सेल्फ क्लोजिंग टैग मुझे डालना पड़ेगा। एक फालतू में आ रहा है, इसको मुझे हटाना पड़ेगा। सेव करूँगा इस तरीके से, तो मुझे फेल टू कंपाइल बोलेगा और मुझे बोलेगा कार्ड इज नॉट डिफाइंड। क्यों बोलेगा मुझे कार्ड इज नॉट डिफाइंड? क्योंकि आपने कार्ड को एक्सपोर्ट तो कर दिया, आपने कार्ड को एक्सपोर्ट कर दिया मतलब बोल दिया कि कार्ड को यूज कर लो आप लोग, लेकिन जब तक हम लोग इंपोर्ट नहीं करेंगे तब तक इस कार्ड का कोई मतलब नहीं है। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से जाऊँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा इंपोर्ट करो सबसे पहले कार्ड को, कहाँ से, कंपोनेंट्स के अंदर जो कार्ड है उससे। देखो कंपोनेंट्स के अंदर जो कार्ड है उससे इसको क्या करो, इंपोर्ट कर लो, और मैं सेव करूँगा इसको, और मैं यहाँ पे जाऊँगा तो ये देखो मेरे पास यहाँ पे कार्ड आ चुका है। तो अभी इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है, बट जैसे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ सो मुझे दिखना चाहिए यार, देखो ये मेरे पास यहाँ पे कार्ड आ चुका है, परफेक्ट। सो ये चीज़ आपको कैसी लगी? मतलब मैंने एक सिंपल सैंपल अलग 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 मैंने कंपोनेंट्स में बना सकता हूँ रिएक्ट जेएस के अंदर, उसका यूज़ कर सकता हूँ, और वो मैंने यहाँ पे किया है। तो कार्ड डॉट जेएसएक्स मैंने एक फाइल बनाई, और जेएसएक्स का मतलब यहाँ पे जे एस भी हो सकता है, जे एस एक्स भी हो सकता है, आप लोग कुछ भी यूज़ कर लो। तो मोस्टली कंपोनेंट्स के अंदर जे एस भी यूज़ करते हैं, जे एस एक्स भी, जो भी आप लोग पे डिपेंड है, आप लोग को जो ईजी लगे वो यूज़ कर सकते हो, जो आपको समझ में आए। तो मैं जे एस एक्स यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक मैंने अलग बना दिया। अब मुझे इसको बार बार, अगर मुझे दो तीन कार्ड चाहिए, अभी मेरे पास एक आ रहा है, अभी मुझे दो तीन कार्ड चाहिए, तो मुझे इस कोड को बार बार कॉपी करने की नीड नहीं है। तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे इसको बार बार इस तरीके से कॉपी कर लेनी। मान लो मुझे चार कार्ड चाहिए, लेकिन मैं चार कार्ड इस तरीके से यूज़ नहीं कर सकता, मुझे इसको सिंथेटिक शुगर फॉर्मेट के अंदर डालना पड़ेगा, जो रिएक्ट फ्रेगमेंट्स होता है। मैं सेव करूँगा इसको इस तरीके से। ओके, अब मुझे यहाँ पे क्या मिलेंगे, अब मुझे यहाँ पे देखो चार कार्ड, जितनी बार मैंने यहाँ पे ये कार्ड्स को कॉपी किए हैं उतनी बार मेरे पास वन टू थ्री फोर इस तरीके से। लेकिन यार देखो आप लोग समझो कि आप लोग एक वेबसाइट का कार्ड सेक्शन बना रहे हो जिसके अंदर आपकी कार्ड सेक्शन है, और उस कार्ड सेक्शन के अंदर आप लोग ऐसे सेम डेटा थोड़ा दिखाओगे, CodeWithAJ, फिर ये आपका कुछ कंटेंट है, फिर CodeWithAJ, फिर आपका कुछ कंटेंट है, फिर CodeWithAJ. चलो बटन तो मान लिया सेम होने वाले हैं, लेकिन क्या आप लोग सेम डेटा दिखाओगे? सेम डेटा दिखाओगे तो आपकी वेबसाइट का पता है फिर तो सभी को है ना, एक स्टैटिक तरीके से वो बनाई गई है। तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मान लो कि ऐसा मैं बार बार नहीं दिखा सकता, यहाँ पे मान लो कार्ड वन होगा, डेमो के लिए मैं बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे मान लो कि कार्ड वन होगा, सेकंड में मेरा कार्ड टू होगा, कार्ड थ्री होगा, कार्ड फोर होगा, जो भी होगा, लेकिन वो अलग अलग डेटा होंगे डेमो के लिए, ठीक है।
तो क्या करेंगे हम लोग, हम लोग ऐसा करेंगे, हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे Props का। बस इसी चीज़ के लिए हम लोग यूज़ करते हैं यहाँ पे Props का। अगर मैं इस कार्ड, अब देखो यूज़ कैसे करना है वो चीज़ आप लोग को समझनी पड़ेगी यहाँ पे। अगर मैं इस कार्ड फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पे डाल दूँ Props इस तरीके से। अब Props डालने का मतलब ये नहीं कि Props ही डालना है, आप लोग अपना नाम भी डाल सकते हो और आपका नाम भी यहाँ पे काम कर जाएगा। जैसे यार मैं मेरा नाम डालता हूँ यहाँ पे अंकित, तो ये भी काम कर जाएगा, इसको ये Props मानेगा। अब Props क्या होंगे, अगर मैं यहाँ पे मोस्टली यूज़ Props, Props का यूज़ करते हैं React JS के अंदर, तो हम लोग Props ही डाल देते हैं इस तरीके से। ओके, अगर मैं कंसोल डॉट लॉग डालूँ यहाँ पे Props इस तरीके से, ठीक है, और मैं सेव करूँ और मैं क्या करूँ, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट पे क्लिक करूँ, ऑलराइट, और मैं कंसोल पे चलूँ, तो अभी देखो मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स मिल रहे हैं। अब ये ऑब्जेक्ट्स जितने भी हैं एम्प्टी हैं, देखो प्रोटोटाइप्स इसका ऑब्जेक्ट है, इसमें कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है और इसमें भी कुछ ही नहीं है। तो यार देखो यार सिंपल बात कुछ ऐसी है कि अगर मुझे आ, अब मुझे इसका नाम चेंज करना, मतलब CodeWithAJ, मुझे यहाँ पे कार्ड वन चाहिए, तो एक तरीका तो यह है कि कार्ड यहाँ पे मैं लिखूँगा सिंपल की यहाँ पे आ जाए कार्ड वन इस तरीके से, तो लेकिन वो सभी के अंदर अप्लाई हो जाएगा। तो क्या कार्ड वन इस तरीके से सभी के अंदर तो अप्लाई होना नहीं है, है ना, सभी के अंदर कार्ड वन कार्ड वन इस तरीके से आ चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक काम करेंगे, हम लोग ऐप डॉट जेएस पे चलेंगे, जहाँ पे मैं इस कार्ड को यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ, क्योंकि कॉल ही तो कर रहा हूँ, ये एक सिंपल सा फंक्शन है और इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से कॉल कर रहा हूँ, कुछ इस तरीके से भी आप लोग समझ सकते हो। मैं यहाँ पे डालूंगा एक टाइटल, जो मेरा कार्ड का टाइटल है, ये देखो मेरा कार्ड का टाइटल, इसको मैं एक सिंपल इस तरीके से मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा, मैं यहाँ पे एक एट्रीब्यूट बनाऊंगा, इसको हम लोग बोलते हैं custom JSX attribute React JS के अंदर। टाइटल इक्वल्स टू मैं यहाँ पे डालूंगा कि पहला कार्ड है, अगर मेरा पहला कार्ड है इस कार्ड के अंदर मैं लिखूंगा कार्ड वन इस तरीके से, ठीक है। तो मैंने कार्ड वन लिखा। अब जैसे मैं यहाँ पे आपको लेके चलूँ, इंस्पेक्ट पे क्लिक करूँ, ठीक है, और मैं आपको लेके चलूँ इस कंसोल के अंदर, तो कंसोल के अंदर चलना था। अब देखो मेरा पहला ऑब्जेक्ट था ना, इस ऑब्जेक्ट के अंदर, ओके, मुझे फिर से इस चीज़ को रिफ्रेश करना पड़ेगा एक बार, I don't know क्या हुआ है। आ, मैं सेव करूँगा यार इसको, इसको मैं सेव करूँगा क्योंकि मैंने कंसोल तो यहाँ पे करवा रखा है इसको, और मैं राइट क्लिक करूँगा और मैं इंस्पेक्ट पे क्लिक करूँगा। अब मैं चलूँगा सिंपल सीधे कंसोल पे। ओके, मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स देखो काफ़ी ऑब्जेक्ट्स मिल रहे हैं मुझे, बट यार मुझे ये पता नहीं लग रहा है कि सिंपल सा ऑब्जेक्ट है वो कौन सा है, और I don't know ऐसा क्या प्रॉब्लम आ रही है। बट एक काम करते हैं हम लोग, देखो यार सिंपल सी ये है कि अगर मैं Props लिखता हूँ तो अगर मैं यहाँ पे मुझे javascript यूज़ करनी हो तो मैं इस तरीके से यहाँ पे डाल सकता हूँ Props डॉट मेरे वेरिएबल का नाम, तो यहाँ पे मैं टाइटल डाल सकता हूँ।
कहाँ से आया टाइटल? टाइटल हम लोग यहाँ से सेंड कर रहे हैं टाइटल, और जो वैल्यू है वो एक स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग ही नहीं, आप लोग नंबर, आप लोग ऑब्जेक्ट, कोई भी आप लोग का एरे होगा, कोई भी लिंक होता है, जो भी आप लोग सेंड करना चाहो वो सेंड कर सकते हो। तो मैं एक सिंपल सी स्ट्रिंग पास कर रहा हूँ डेमो के लिए, चीज़ें आपको थोड़ी समझ में आनी चाहिए। सेव करता हूँ मैं और मैं यहाँ पे चलता हूँ और इसको मैं हटाता हूँ। देखो पहला मेरा कार्ड है उसके अंदर ओनली कार्ड वन है और बाकी के अंदर कुछ नहीं है, समझ रहे हो। पहला मेरा कार्ड है उसके अंदर कार्ड वन है टाइटल के अंदर और बाकी के अंदर कुछ भी नहीं है। देखो टाइटल इस सारी इम्पटी है। ओके, तो अगर मैं एक काम करूँ, मैं यहाँ पे मैं कॉपी करूँ इसको और मैं पेस्ट कर दूँ, यहाँ पे भी मैं पेस्ट कर दूँ, यहाँ पे भी मैं पेस्ट कर दूँ, यहाँ पे मैं डाल दूँ सिंपल टू, यहाँ पे मैं डाल दूँ सिंपल थ्री और ये मैं यहाँ पे डाल दूँ फोर, इस तरीके से सेव करूँ मैं तो मुझे क्या मिलेगा, कार्ड वन और card two, card three, card four. So यार अब आप लोग मुझे बताओ कि ये इतना कोड और ये बेसिकली हम लोग बार बार इसको कॉपी करते पेस्ट करते, हमारे कोड में हमारी फाइल में बर्डन आता, हमारी वेबसाइट है वो थोड़ी लैग करती, क्या हमको अच्छा लगता? बिल्कुल नहीं लगता। हम लोगों ने यहाँ पे एक बार कंपोनेंट्स बना दिया और हम लोग यहाँ पे इसको बार बार यूज़ कर रहे हैं और जो भी हम लोग यहाँ पे सेंड करना चाहिए वो एज ए Props यहाँ पे सेंड कर रहे हैं। तो आप लोग मुझे बताओ ये चीज़ आपको कैसी लग रही है। ओके दैट्स इट. तो कार्ड वन कार्ड टू इस तरीके से हमने इस चीज़ को सेट कर ली। अब ऐसा नहीं कि हम लोग ये टाइटली कुछ भी हो सकता है उसको हम लोग चेंज कर सकते हैं। अब सपोज that मैं एक कंटेंट नामक वेरिएबल बनाऊं एज ए डेमो के लिए, यार मैं यहाँ पे कंटेंट नामक वेरिएबल बनाऊं, यहाँ पे लिख दूं this is my first card simply. अब ये कार्ड कुछ किसी के बारे में भी हो सकता है, सिंपल किसी के बारे में भी हो सकता है। This is my first card मैंने सेट किया, तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पे मैं इसको चेंज करूँगा और मैं लिखूँगा कि जो मेरा Props है इसके अंदर मेरा कंटेंट क्या है वो मुझे बताओ। तो स्पेलिंग थोड़ी सी सही लिखो आप लोग, आप लोग ऐसा नहीं कर सकते, इस तरीके से लिखना पड़ेगा। करूँगा तो मुझे यहाँ पे फर्स्ट वाले के अंदर दिखाई देगा this, okay I don't know content, content मैंने सेट किया और uh, मैं ऐप डॉट जेएस के अंदर गया, मैंने कंटेंट ही सेट किया, कंटेंट मैंने कर दिया, स्पेलिंग देखो गड़बड़ी कर दी मैंने, तो कंटेंट करना है, सेव करूँगा मैं इस थ्री को और ये देखो मुझे यहाँ पे this is my first card दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगर मुझे इस कंटेंट को मुझे अलग करना रहा तो मैं कॉपी करके इस तरीके से इसको डाल सकता हूँ, पेस्ट कर सकता हूँ और मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ कि भाई सेकंड कार्ड मुझे यहाँ पे दिखाई दे। तो देखो मुझे यहाँ पे सेकंड कार्ड दिखाई दे रहा है। इस तरीके से हम लोग इस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब यार मान लो कि ये दो कार्ड थ्री और कार्ड फोर इसके अंदर मैं बाय डिफ़ॉल्ट कुछ मेरी वैल्यू ऐड करना चाहता हूँ, तो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू हम लोग किस तरीके से ऐड कर सकते हैं वो भी इंपॉर्टेंट होगी। तो वो चीज़ हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। हम लोग चलेंगे हमारे कार्ड जेएसएक्स पे। हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले जो मेरा कार्ड भैया है इसके अंदर मैं लिखूंगा डिफ़ॉल्ट, और मुझे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट Props लिखना पड़ेगा। इनफैक्ट डिफ़ॉल्ट Props, ठीक है, इक्वल्स टू मैं इस तरीके से लिख दूंगा इसको, ठीक है। और मैं यहाँ पे लिख दूंगा कि जो मेरा कंटेंट है, सिंपल जो मेरा कंटेंट है इस तरीके से, और मैं यहाँ पे डाल दूंगा इस तरीके से एक string, this is the card our website, इस तरीके से, और मैं सेव करूँगा इसको। सेव करता हूँ मैं तो मुझे यहाँ पे ओके, मैंने यहाँ पे कुछ गड़बड़ी करी है सर, मुझे ये जो सेमी कोलन है ये मुझे हटाना पड़ेगा। सेव करूँगा, मेरा यहाँ पे चल चुका है। तो देखो this is my first second card, but यहाँ पे देखो this is our website, this is card our website, this is card our website, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट चीज़ भी सेट कर सकते हैं। अगर मान लो कि मुझे बटन सेट करने रहे तो मैं बटन को भी यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। मान मुझे मान लो कि कार्ड सेक्शन यहाँ पे सेट करना रहा तो मैं कार्ड सेक्शन भी यहाँ पे सेट कर कुछ भी कर सकता हूँ। इस तरीके से हम लोग इस चीज़ को कर सकते हैं। ऑलराइट, और अगर मैं सपोज that इस कार्ड बॉडी के अंदर जाऊँ और मैं यहाँ पे लिखूँ एक एनोड लिस्ट होगी, और इस एनोड लिस्ट के अंदर सिंपली एक लिस्ट होगी, ठीक है। और यहाँ पे मैं इस तरीके से सपोज that यहाँ पे आ, कुछ भी लिख दूँ, मान लो सिंपली कोड विद, मैं कुछ नाम डाल दूँ, मैं लिख दूँ अंकित लिख दूँ इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे लिख दूँ हैरी, यहाँ पे मैं लिख दूँ एम एन, और मैं सेव करता हूँ। तो मुझे यहाँ पे लिस्ट के अंदर इस तरीके से चीज़ें दिखाई देंगी। अब मैं इसको सी एस एस करने बैठे नहीं बैठूंगा क्योंकि आपको मुझे चीज़ें समझानी है। तो इस तरीके से मैंने एच टी एम एल लिखी है। अब यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट नाम हो सकते हैं, तो मुझे बाय डिफ़ॉल्ट नाम ऐड करने हो तो मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ कि जो मेरे लिस्ट है इस तरीके से मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ कि सबसे पहले तो लिस्ट वन होगी equals to L I one कर देता हूँ। इनफैक्ट में ये समझ में जल्दी आएगा, एल आई वन, और मैं इस तरीके से लिखूँगा अनुराग, ठीक है। और इसी के साथ साथ मुझे यहाँ पे कोमा देनी पड़ेगी इसको। इसी के साथ साथ मुझे एल आई टू पास करनी पड़ेगी इक्वल्स टू, या फिर कॉलर मुझे देना पड़ेगा, not equals to मैं यहाँ पे डाल दूंगा अमित, ठीक है। और इस तरीके से मैं इसको डालूंगा L I L I simply three इस टी एच आर डब्ल्यू, और मैं यहाँ पे इस तरीके से डाल दूंगा कुछ भी नाम। सपोज that मैं यहाँ पे सचिन डाल देता हूँ, ओके। और इस तरीके से मैं डेटा डाल दिया, मैंने तीन डेटा डाल दिया। अब तीनों को मुझे यूज़ करना तो मैं यार एल आई वन का यूज़ कर लूँगा ना सिंपली। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आ, मैं ऐसा करूँगा कि इस एल आई वन टू इस तरीके से मैं इसको लिख लूँगा एज ए JavaScript एक्सप्रेशन। तो मैं लिखूँगा Props भैया, इसमें जो भी मेरा एल आई वन है उसको दिखाओ, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट जो भी वैल्यू है। और मैं यहाँ पे लिख दूँगा Props भैया, ठीक है, डॉट एल आई टू को आप लोग दिखाओ इस तरीके से, ओके। और थर्ड को भी हम लोग दिखा सकते हैं, तो मैं यहाँ पे Props डॉट एल आई और मैं यहाँ पे थ्री को भी दिखा, ओ नोट मुझे यहाँ पे थ्री सेट करना पड़ेगा, सेव करूँगा तो देखो मुझे यहाँ पे सभी के अंदर अनुराग, अमित, सचिन मिल चुका है। अब कस्टम वैल्यू मैं ऐड करना चाहूँ तो इसको भी मैं यूज़ कर सकता हूँ। सपोज दैट मेरी एल आई वन की वैल्यू कार्ड वन के अंदर है, मतलब ये जो मेरा पहले वाला कार्ड है इसके अंदर कोई दूसरी वैल्यू है, तो मैं यहाँ पे मुझे आ, मेरी कस्टम वैल्यू हो सकती है। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखूँगा और मैं यहाँ पे लिखूँगा इक्वल्स टू, मैं लिखूँगा रोहित। तो पहले के अंदर मुझे यहाँ पे रोहित दिखाई देगी, बाकी के अंदर ये सारी चीज़ें सेम है इस तरीके से। तो कार्ड फर्स्ट के अंदर इस तरीके से रोहित है। अगर मेरी कार्ड सिंपली कार्ड सेकंड के अंदर मान लो एल आई जो मेरी टू है, एल आई टू है, इस तरीके से इसकी कुछ वैल्यू मैं कस्टम सेट करना चाहता हूँ। सपोज that मैं यहाँ पे सेट करना चाहता हूँ कि सपोज that यहाँ पे मैं पिंक की सेट करना चाहता हूँ, सेव करता हूँ मैं इसको, तो देखो मुझे यहाँ पे पिंक की सेट होके मिलेगा कार्ड टू के अंदर। इस तरीके से मैं यहाँ पे कस्टम और बाय डिफ़ॉल्ट एलिमेंट्स के साथ भी खेल सकता हूँ। तो होप कि आपको Props का फंडा क्लियर हो गया होगा। अभी भी हम लोग कुछ हार्ड कोड कर रहे हैं, सेकंड वीडियो में हम लोग देखेंगे कि यार हम लोग इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई किस तरीके से कर सकते हैं, लेकिन आपको Props समझ में आ गया होगा। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे सिंटेक्स होता है card and default props equals to लगा के हम लोग यहाँ पे इस तरीके से इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से इसमें Props भी सेट करते हैं जहाँ पे हमारा कंपोनेंट्स का फंक्शन है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग Props जो भी हमने यहाँ पे डाला है एज ए पैरामीटर, उसके बाद में हम लोग डॉट जो भी हमारा वेरिएबल का नाम हम लोग यहाँ से सेट कर रहे हैं बाय डिफ़ॉल्ट, वो हम लोग यहाँ पे एज ए स्ट्रिंग लिंक कुछ भी हो सकता है उसको हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो आई होप गाइज ये वीडियो आपको सेंस कर रहा होगा, आपको React JS क्यों सीखना है इसके बारे में थोड़ा थोड़ा पता चल रहा होगा। तो React JS काफ़ी इंपॉर्टेंट है यार। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.